नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Guruji helpdesk पर। तो दोस्तों, अब तक हम आपको 20 लेक्चर जो है प्रोवाइड करवा चुके हैं। 1500 प्लस जो हमने क्वेश्चंस का टारगेट बैच HSSC CET का जो स्पेशली फॉर हरियाणा जीके का टारगेट बैच जो हमने स्टार्ट किया है, उसके हम 20 लेक्चर यानी कि 1000 क्वेश्चन जो है वो वन लाइनर क्वेश्चन कर चुके हैं, जो आपके 15 वर्षों के HSSC के द्वारा जितने भी एग्ज़ाम करवाए गए हैं HSSC, एच टेट और HPSC के द्वारा उनके अंदर पूछे जा चुके हैं। और आपको मैं बार बार कहता हूँ, हरियाणा जीके ज़्यादा बड़ी नहीं है दोस्तों। अगर आप ये 1500 प्लस क्वेश्चन ये कर लेते हो ना, तो आपको जीके कहीं अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है हरियाणा जीके, ठीक है, क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं दोस्तों हर एग्जाम के अंदर। चाहे तो आप खुद एनालिसिस कर सकते हो और चाहो तो आप किसी भी जो भी आपका साथी या फिर रिश्तेदार जो भी जॉब लगा है उससे पता कर सकते हो। रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। तो आप सभी का काफ़ी प्यार प्रेम मिल रहा है, ऐसे ही अपना सहयोग बनाए रखना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। और अगर आप चैनल पर नए हैं और या फिर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा आज का, प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक गौशाला हैं? गौशालाएं किस जिले में हैं सर्वाधिक? तो सिरसा जिले में है दोस्तों। किस जिले में है? सिरसा जिले में। हरियाणा की कौन सी महिला अमीरों की टॉप सूची में शामिल है? तो हरियाणा की ऐसी कौन सी महिला है जो अमीर महिलाएं, जो रिचेस्ट वुमेन्स हैं, उनकी टॉप जो लिस्ट है उनमें शामिल है? तो श्रीमती सावित्री जिंदल जो है वो हैं दोस्तों हरियाणा की अमीर महिलाओं की टॉप सूची में शामिल। नेक्स्ट है, धारूहेड़ा औद्योगिक क्षेत्र किस राजमार्ग पर स्थित है? तो ये काफ़ी बार पूछा गया है क्वेश्चन, दिल्ली जयपुर राजमार्ग पर स्थित है दोस्तों ये धारूहेड़ा औद्योगिक क्षेत्र, धारूहेड़ा इंडस्ट्रियल क्षेत्र। नेक्स्ट है, हरियाणा के अधिकतर भाग में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो हरियाणा के अधिकतर भाग में मिट्टी पाई जाती है रेतीली दोमट मिट्टी। कौन सी? रेतीली दोमट मिट्टी। नेक्स्ट है, नथुराम गोडसे को फांसी की सज़ा हरियाणा के किस जेल में हुई थी? तो नथुराम गोडसे कौन था जिसने महात्मा गांधी को गोली मारी थी? तो नथुराम गोडसे को फांसी की सज़ा हरियाणा के किस जेल में हुई? तो अम्बाला में हुई थी दोस्तों। कहाँ पर है? अम्बाला में। और अम्बाला का जो बस स्टैंड है उसका नाम किसके नाम पर है? श्रीमती सुषमा स्वराज के नाम पर है। किसके नाम पर है? सुषमा स्वराज के नाम पर है साथियों। किसके नाम पर? सुषमा स्वराज। नेक्स्ट है, गरीब कन्याओं के हितार्थ हरियाणा में कौन सी योजना है? अपनी बेटी अपना धन। कौन सी? अपनी बेटी अपना धन हरियाणा में एक योजना है जो गरीब कन्याओं के लिए, जो गरीब कन्याओं के हित के लिए बनाई गई है।
इंदौरी पहाड़ी कहाँ स्थित है? तो इंदौरी पहाड़ी स्थित है मेवात में। कहाँ स्थित है? मेवात में। हरियाणा के किस जिले का सर्वाधिक रक्तदान का रिकॉर्ड है? तो दोस्तों इसमें भी सिरसा जिला है जो अव्वल है, टॉप पे रहता है हर बार। तो हरियाणा के किस जिले का सर्वाधिक रक्तदान का रिकॉर्ड है? सिरसा जिले का। किसका? सिरसा का। और सर्वाधिक गौशालाएं पूछे तो सर्वाधिक गौशालाएं कौन सी, किस जिले में है? सिरसा में। और आपसे पूछ लिया जाए कि सिरसा में कौन सी यूनिवर्सिटी स्थित है, तो सिरसा के अंदर चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी स्थित है दोस्तों, Chaudhary Devilal university CDLU। Next है, संतों की नगरी हरियाणा के किस शहर को कहा जाता है? तो संतों की नगरी कहा जाता है सिरसा को। किसको? सिरसा को कहा जाता है भाई संतों की नगरी। नेक्स्ट है, हरियाणा का प्रथम शौच मुक्त जिला कौन सा है? तो सिरसा जिला जो है वो हरियाणा का प्रथम शौच मुक्त जिला है साथियों। नेक्स्ट है, हरियाणा का पहला कैशलेस गांव कौन सा है? तो इसमें भी सिरसा जिला का ही नाम है। पहला कैशलेस जो गांव है हरियाणा का वो सिरसा जिला का नीलावली गांव है। कौन सा है? नीलावली। दल बदल हरियाणा राजनीति की स्वर्ण जयंती पुस्तक के लेखक कौन है? तो दीप कमल सहारण जो है वो दल बदल हरियाणा राजनीति की स्वर्ण जयंती पुस्तक के लेखक है दोस्तों। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है। ये भी क्वेश्चन छः से सात बार पूछा गया है। हरियाणा राज्य केरोसिन मुक्त कब हुआ था? तो एक अप्रैल 2017 को हुआ था हरियाणा राज्य केरोसिन मुक्त। हरियाणा में पूरे प्रदेश में ई स्टाम्पिंग को अनिवार्य कब किया गया? तो एक मार्च 2017 से हरियाणा प्रदेश के अंदर ई स्टाम्पिंग को जरूरी कर दिया गया, अनिवार्य कर दिया गया। प्रदेश का कौन सा गांव ट्रंप गांव के नाम से जाना जाता है? तो मरोरा गांव जो है दोस्तों वो ट्रंप गांव के नाम से जाना जाता है। यह भी क्वेश्चन दो से तीन बार पूछा जा चुका है। बागवानी से संबंधित उत्पादों के लिए हरियाणा में कौन सा ब्रांड शुरू किया गया है? तो हरियाणा फ्रेश के नाम से ब्रांड जो है वो स्टार्ट किया गया है बागवानी से संबंधित उत्पादों के लिए। नेक्स्ट है, हरियाणा में बेटी के साथ सेल्फी अभियान की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो जींद जिले के बीबीपुर गांव से हुई थी दोस्तों। बेटी के साथ selfie, selfie with daughter, selfie with daughter के नाम से ये एक अभियान चलाया गया था। इसकी शुरुआत जो है वो हुई थी जींद के बीबीपुर से। विश्व का सबसे बड़ा हुक्का कहाँ है? तो कुरुक्षेत्र संग्रहालय में दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा हुक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, प्रथम प्रवासी हरियाणा दिवस 2017 का आयोजन कहाँ किया गया? अब ये भी पूछा जा सकता है कि प्रथम प्रवासी हरियाणा दिवस पहली बार कब मनाया गया था, यानी कि प्रथम प्रवासी हरियाणा दिवस कब मनाया गया? तो 2017 में मनाया गया था और इसका आयोजन किया गया था गुरुग्राम में।
नेक्स्ट है, हरियाणा में एनसीसी के पैटर्न पर कौन सा नया कोर्स शुरू किया जाएगा? पुलिस कैडेट कोर यानी कि पीसीसी जो कोर्स है वो स्टार्ट किया जाएगा एनसीसी के पैटर्न पर। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के शहीदों के सम्मान में शहीद स्मारक कहाँ बनाया जा रहा है? तो अंबाला जिले में बनाया जा रहा है साथियों, ये 22 एकड़ ज़मीन पर जो है बनाया जा रहा है। अठारह सौ सत्तावन के अंदर जो शहीद हुए थे उन शहीदों के सम्मान में शहीद स्मारक जो है वो बनाया जा रहा है 22 एकड़ ज़मीन पर अंबाला ज़िले में। हरियाणा का पहला सीएफएल गांव कौन सा है? तो गुरुग्राम का बिनोला गांव जो है वो हरियाणा का पहला सीएफएल गांव है। हरियाणा में पहली एनसीसी एकेडमी कहाँ खोली गई थी? तो करनाल में खोली गई थी दोस्तों। कहाँ पर? करनाल में। और इग्नू का यानी कि Indira Gandhi national open university IGNOU का रीजनल सेंटर जो है वो कहाँ पर स्थित है? करनाल में स्थित है साथियों। कहाँ स्थित है? करनाल में। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य महिला आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 20 अप्रैल 1999 को हुई थी हरियाणा राज्य महिला आयोग की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आज का, प्रदेश में बायोमेट्रिक उपस्थिति प्रणाली कब लागू की गई थी? तो 2 मई 2015 को लागू की गई थी बायोमेट्रिक उपस्थिति प्रणाली। 2 मई 2015 को स्टार्ट किया गया था ये सिस्टम। तो उसके बाद क्या है, अब हमारा अगला क्वेश्चन है, डोसी तीर्थ स्थल किस ऋषि से संबंधित है? ये क्वेश्चन मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जो है इसे हम बोल सकते हैं, क्योंकि लगभग एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। डोसी तीर्थ स्थल किस ऋषि से संबंधित है? तो च्यवन ऋषि से संबंधित है। किससे? च्यवन ऋषि से। नेक्स्ट है, कुबेर तीर्थ स्थल किस ऋषि से संबंधित है? तो चैतन्य महाप्रभु से संबंधित है कुबेर तीर्थ स्थल। माधोगढ़ का किला कहाँ स्थित है? तो माधोगढ़ का किला है महेंद्रगढ़ में स्थित है। कहाँ पर है? महेंद्रगढ़ में। Central university of Haryana, central university of Haryana C U H कहाँ स्थित है? हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय महेंद्रगढ़ जिले में स्थित है और एकमात्र जिला हरियाणा का जिसका मुख्यालय खुद ना होकर दूसरे शहर में है। कौन सा है? महेंद्रगढ़, जिसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? नारनौल में। सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसने की थी? आर एस बिष्ट ने की थी सिंधु घाटी सभ्यता की खोज। पाँच से सात बार जो ये क्वेश्चन है वो पूछा गया है दोस्तों। आंवले का उत्पादन प्रदेश में किस जिले में होता है? तो सिरसा में होता है सर्वाधिक आंवले का उत्पादन। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले यमुनानगर की टिम्बर मार्केट किस नाम से प्रसिद्ध थी? यमुनानगर की टिम्बर मार्केट काफ़ी फेमस थी दोस्तों। ये अब्दुल्लापुर, अब्दुल्लापुर मंडी के नाम से ये फेमस थी उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले, यानी कि भारत आज़ाद होने से पहले जो यमुनानगर की टिम्बर मार्केट है वो अब्दुल्लापुर मंडी के नाम से जानी जाती थी। राज्य में मारुति कार निर्माण उद्योग कहाँ स्थित है? ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जा चुका है। गुरुग्राम में स्थित है ये, और पीछे कुछ साल पहले जो है इसके अंदर आगजनी भी हुई थी, काफ़ी ज़्यादा हिंसा हुई थी, तो उस कारण ये जो है काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में आया था। मारुति उद्योग जो है जो गुरुग्राम में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एस बेड्स तथा मार्बल प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? तो दोस्तों ये महेंद्रगढ़ जिले में पाए जाते हैं। कहाँ पर? महेंद्रगढ़ में। हर समाधान पोर्टल किससे संबंधित है? तो हर समाधान पोर्टल जो है वो जन शिकायतों के समाधान के लिए बनाया गया है दोस्तों। हर समाधान पोर्टल की शुरुआत जो है वो की गई थी 2010 में। कब की गई थी? 2010 में। प्रदेश का सबसे बड़ा जलघर कहाँ स्थित है? तो ये भिवानी जिले के बापोड़ा में स्थित है। प्रदेश का सबसे बड़ा जलघर है, हरियाणा का सबसे बड़ा जलघर आपसे पूछ लिया जाए तो ये भिवानी जिले के बापोड़ा में स्थित है। प्रदेश में राष्ट्रीय कैंसर संस्थान कहाँ बनाया जा रहा है? तो झज्जर के बादशाह में बनाया जा रहा है। 2035 करोड़ की लागत से जो है ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होना है। राष्ट्रीय कैंसर संस्थान जो है वो कंप्लीट होना है। प्रदेश में नया मोटर व्हीकल एक्ट 2017 कब लागू किया गया? तो 1 अप्रैल 2017 को लागू किया गया था दोस्तों। प्रदेश में हेफेड की स्थापना कब की गई थी? तो नवंबर 1966 में की गई थी। एक नवंबर सॉरी नवंबर 1966 में की गई थी। एक नवंबर 1966 को मनाया जाता है हरियाणा दिवस। और इसकी डेट नहीं पूछेगा आपसे, क्योंकि जब पीछे दो एग्जाम के अंदर आया है ये क्वेश्चन, तो यही क्वेश्चन जो है सेम डिटो क्वेश्चन पूछा गया है। यही ऑप्शन में था, एक एक ऑप्शन में था जुलाई उन्नीस सौ छियासठ, एक में था नवंबर उन्नीस सौ सतासठ और एक में था नवंबर उन्नीस सौ छियासठ और एक में था इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट ऑप्शन रहेगा नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। और इसी जो मैंने पैटर्न दिया है आपको, यही सेम डिटो जो है वो पूछा गया था एग्जाम के अंदर। प्रदेश में ऑनलाइन जन्म पंजीकरण प्रणाली कब लागू की गई? ऑनलाइन जन्म पंजीकरण प्रणाली 2 मई 2015 को लागू की गई थी साथियों। प्रदेश में सीएम विंडो की शुरुआत कब और किस विभाग ने की थी? तो दोस्तों सीएम विंडो की शुरुआत जो है आप सब जानते होंगे सीएम विंडो के बारे में। सीएम विंडो की शुरुआत जो है वो कब और किस विभाग ने की थी? तो 25 दिसंबर 2014 को आईटी डिपार्टमेंट यानी कि सूचना प्रौद्योगिकी विभाग जो है वो हरियाणा का, उसने की थी 25 दिसंबर 2014 को। चंडीगढ़ स्थित रॉक गार्डन के निर्माता कौन है? तो नेकचंद सैनी है दोस्तों। कौन है? नेकचंद सैनी। रॉक गार्डन जो चंडीगढ़ में स्थित है उसके निर्माता। ये क्वेश्चन जो है वो रेलवे के एग्जाम में भी पूछा जाता है, एसएससी के एग्जाम में भी पूछा जा, पूछा जाता है और हरियाणा के जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनके अंदर तो मोस्टली जो है ये क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, काफ़ी फेमस है। कुरुक्षेत्र निवासी रानी रामपाल कौन है? कुरुक्षेत्र निवासी रानी रामपाल का संबंध किस खेल से है? तो हॉकी खिलाड़ी है दोस्तों, बेस्ट हॉकी प्लेयर है रानी रामपाल, कुरुक्षेत्र निवासी है ये।
प्रसिद्ध खिलाड़ी सीमा पूनिया का संबंध किस खेल से है? तो सीमा पूनिया डिस्क थ्रो जो है वो खेल खेलती है। पैदल चाल में रिकॉर्डधारी हरियाणा के प्रसिद्ध खिलाड़ी कौन है? तो चांदराम है पैदल चाल में रिकॉर्डधारी हरियाणा के फेमस प्लेयर। कर्णम मल्लेश्वरी का संबंध किस खेल से है? तो भारोत्तोलन से है कर्णम मल्लेश्वरी का संबंध। पर्यटन स्थल जंगल बेबलर कहाँ स्थित है? तो जंगल बेबलर जो है वो दोस्तों धारूहेड़ा रेवाड़ी के अंदर स्थित है, रेवाड़ी के धारूहेड़ा में स्थित है जंगल बेबलर। पुरातत्व विभाग द्वारा प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का संग्रहालय कहाँ बनाया जा रहा है? तो प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का जो संग्रहालय है वो पंचकुला में बनाया जा रहा है। पुरातत्व विभाग द्वारा राज्य स्तरीय संग्रहालय कहाँ बनाया जा रहा है? तो हिसार के राखीगढ़ी में बनाया जा रहा है राज्य स्तरीय संग्रहालय। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा, शाहजहाँ की बावड़ी कहाँ स्थित है? तो शाहजहाँ की बावड़ी रोहतक के महम में स्थित है। कहाँ स्थित है? रोहतक के महम में। तो आज के हमारे पचास क्वेश्चन यहीं पर कंप्लीट करते हैं, यहीं पर समाप्त करते हैं। तो कल फिर फिर मिलते हैं सेम टाइम पे। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना दोस्तों। Thank you, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।